हलो फ्रेंड्स आज हम पढ़ेंगे फाइनेशल अकाउंटिंग के बारे में फाइनेशल अकाउंटिंग में सेवन पार्ट्स होते हैं फर्स ट्रांजेक्शन, वाउचर, जर्नल, लेजर, ट्रायल बैलेंस, प्रॉफिट और लोस अकम्ड और बैलेंशेट फर्स ट्रांजेक्शन, ट्रांजेक्शन में क्या होता है, हमारा लेन देन, कि हमने क्या खरीदा, क्या बेचा, इसके बाद हमारा आता है वाउचर, वाउचर में जो हमने खरीदा, जो हमने बेचा, कितने पैसों में बेचा, हम वो हमारे साइन कराता है, हम उसे साइन कराता है फिर उसके बाद आता है जनल, जनल में मैंटर्विस पास करते हैं कि हमने वो cash में खरीदी है या उसमें बेची है बैंक से payment की है, क्या की है उसमें सारी hand पास करते है जनल में उसके बाद आता है हमारा ledger ledger में हम एक एक चीज का account बनाते हैं cash का अलग account बनेगा, bank का अलग account बनेगा, purchase का अलग account बनेगा, सारी चीज़े ये ledger में आती है, उसके बाद आता है हमारा trial balance, जो हमने इन सब में किया, trial balance में हम एक एक चीज़ दिखाते हैं, कि हमने ये चीज़ इतने में खरीदी, इतने में बेची, तो that is the trial balance, उसके बाद आता है profit and loss account, profit and loss account में हम निकालते है net profit, कि हमें इन सब में करके, कितना हमारा profit निकला है, कितना हमें loss हुआ है, इससे हमें ये पता चलते हैं कि हमारे business में profit हो रहा है या loss हो रहा है, उसके बाद बनाते हैं हम balance sheet इन सब का वो करके फिर हम full and final हमारी balance sheet होते हैं किया कितनी हमारे liability खड़ी हुई है या कितने हमारे पास asset है कितनी हमारी investment हुई है that is full and final होता है balance sheet उसके बाद हमारी आती है acute income and outstanding expenses acute income जो होती है उसका मतलब होता है कि income earned but not yet received मतलब income हमने कमातो लिए है लेकिन अभी तक हमने receive नहीं कर पाए है कि कि जैसे हाँ आपने कोई अपना house या हुआ रेंट के उपर फिर उसके बाद आपने income कमातो लिए है लेकिन अभी तक आप उसे receive नहीं करने गए है तो that is the acute income उसका आता है हमारा outstanding expenses outstanding expenses का मतलब होता है expenses paid but not yet paid expenses आपको paid करने हैं लेकिन अभी तक आपने paid नहीं किये हैं तो that is the outstanding expenses thank you